हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? Math study यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज जो है हम लोग Class 10th NCERT बुक को देखेंगे, प्रश्नावली 8.1। तो देखिए 8.1 में क्या है। तो सबसे पहले ये क्या है, त्रिकोणमिति। त्रिकोणमिति के लिए जो है दोस्तों सबसे पहले आपको ये समझना होगा। देखिए सबसे पहले क्या करना है, त्रिकोणमिति। देखिए ये, ये क्या है, ए बी सी, ये क्या है, समकोण त्रिभुज है। उसके बाद इसमें देखिए और ये जो थीटा के सामने का जो भुजा होता है उसको लंब बोलते हैं, और ये नीचे वाले को आधार बोलते हैं, और ये सबसे बड़ी भुजा जो होती है कर्ण होती है। तो सबसे पहले इसके फार्मूला याद रखना चाहिए, और जब तक फार्मूला याद नहीं रहेगा तब तक ये सवाल बनेगा नहीं। इसमें क्या आता है, साइन ए, साइन ए बराबर होता है लंब बटे कर्ण। तो यानी कि थीटा के सामने वाला भुजा क्या होता है, लंब होता है। थीटा का सामने वाला भुजा क्या होता है, लंब होता है। यानी कि थीटा के सामने भुजा वाला भुजा क्या है, ये है पी। तो साइन ए बराबर क्या होगा, लंब बटे कर्ण। उसी तरह कोस ए रहेगा तो आधार बटे कर्ण, टेन ए रहेगा तो लंब बटे आधार, कोट ए रहेगा तो आधार बटे लंब, सेक ए रहेगा तो कर्ण बटे आधार, और कोसेक ए रहेगा तो कर्ण बटे लंब। और ये सारी फार्मूला जब तक याद नहीं रहेगा आपको तब तक दोस्तों इसमें से एक भी सवाल नहीं बनेगा। तो सबसे पहले इस, आप इस फार्मूला को नोट कर लीजिएगा, उसके बाद देखिए सवाल क्या है। तो सवाल देखिए क्या है इसमें। तो प्रश्नावली 8.1 है, ये एनसीईआरटी मैथ है। और देखिए क्वेश्चन नंबर 1 में क्या है, कहा है त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर 24 सेंटीमीटर और बी सी बराबर 7 सेंटीमीटर है, तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो निम्नलिखित मान क्या है, एक नंबर देख लीजिए, साइन ए और कोस ए ज्ञात करना है। दूसरा नंबर क्या है, साइन सी और कोस सी, ये ज्ञात करना है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं साइन ए और साइन सी को कैसे ज्ञात करते हैं। तो देखिए यहाँ प्रश्न संख्या 1 में दिया हुआ है। सबसे पहले क्या करना है, एक त्रिभुज का निर्माण करना है। क्या करना है, एक त्रिभुज बनाना है। तो देखिए इसको त्रिभुज बनाइए ए बी सी। तो ए बी सी एक त्रिभुज बनाइए, इसको कर लीजिए ए, इसको कर लीजिए बी, इसको कर लीजिए सी। और इसमें देखिए दोस्तों दिया हुआ करा है कि ए बी सी जिसका कोण बी, बी क्या है, समकोण होना चाहिए, बी कैसा होना चाहिए, समकोण 90 डिग्री का होना चाहिए। उसके बाद ए बी बराबर दिया है 24 सेंटीमीटर, ए बी, ए से बी क्या है 24 सेंटीमीटर, ए बी 24 सेंटीमीटर है। उसके बाद क्या है, बी से सी, बी से सी कितना है 7 सेंटीमीटर है। उसके बाद दोस्तों हमें और अदर एंगल ज्ञात करना। देखिए दोस्तों ए और सी हमें मालूम नहीं है, तो हम पाइथागोरस प्रमेय से जानते हैं इसको निकालने के लिए। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले ये क्या है, ये कर्ण है, ये लंब है, ये आधार है। तो हमें निकालना क्या है, साइन ए। तो सबसे पहले इसको लिखना है, इसका हल में क्या लिखेंगे सोल्यूशन कर में, तो माना कि माना ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, समकोण समकोण त्रिभुज है, ठीक है, जिसमें दिया हुआ है क्या, तो ए बी बराबर दिया हुआ है, बी सी दिया हुआ और बी नाइन्टी डिग्री है, ये भी पता है। उसके बाद इसमें क्या करना है, तो पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथा, हमें ये भी भुजा चाहिए, तीनों भुजा चाहिए तभी मिलेगा। पाइथागोरस, गोरस प्रमेय से, प्रमेय से दोस्तों पाइथागोरस आप प्रमेय जानते ही होंगे, कर्ण स्क्वायर क्या होता है, लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर। तो ये क्या है, कर्ण है, तो हमें ये कर्ण चाहिए, तो कर्ण स्क्वायर देखिए दोस्तों, कर्ण स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर। तो देखिए दोस्तों कर्ण क्या है, एसी, हमें एसी चाहिए, ए सी का स्क्वायर बराबर लंब क्या है, बी सी, तो बी सी का whole square plus B A, तो बी ए क्या है, या ए बी लिखिए, ए बी का स्क्वायर। तो हमें क्या चाहिए, ए सी चाहिए, तो ए सी हमें मालूम नहीं है, तो ए सी निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो ए सी स्क्वायर बराबर क्या लिखेंगे, बी सी, बी सी का वैल्यू देखिए क्या है, बी सी सी सात सेंटीमीटर है, तो सात सेंटीमीटर का होल स्क्वायर कर लीजिए, प्लस ए बी कितना है, चौबीस सेंटीमीटर है, इसका होल स्क्वायर कर लीजिए। तो अब देखिए ए सी का स्क्वायर क्या है, सात गुना सात करेंगे कितना, सात सत्या उनचास सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस चौबीस गुना चौबीस कितना होता है, पाँच सौ छिहत्तर होता है, चौबीस का वर्ग कितना होता है, पाँच सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। दोस्तों अभी उनचास और पाँच सौ छिहत्तर को जोड़ेंगे कितना होगा, ए सी स्क्वायर हो जाएगा छः सौ पच्चीस, यानी कि नौ छः पंद्रह, सात चार ग्यारह एक बारह दो बाकी एक पाँच एक छः। <clears throat> दोस्तों देखिए ए सी स्क्वायर हमें क्या निकला, छः सौ पच्चीस, यानी कि हमें चाहिए स्क्वायर हटाएंगे, ए ए सी सिर्फ ए सी चाहिए तो क्या होगा, स्क्वायर हटता है तो रूट चढ़ता है, छः सौ पच्चीस होगा। अब छः सौ पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है, पच्चीस गुना पच्चीस, तो इसका पच्चीस गुना पच्चीस यानी कि छः सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा, दो गम से वो निकालेंगे तो पच्चीस सेंटीमीटर, यानी कि हमें ए सी मालूम हो गया कितना। तो अब हम दोस्तों आसानी से साइन ए का मान निकाल सकते हैं। देखिए दोस्तों साइन ए का मान क्या है, साइन ए, तो साइन ए बराबर क्या था, हमने बताया अभी कि सामने मतलब थीटा के सामने, ये थीटा है और थीटा के सामने का वाला भुजा क्या होता है, लंब होता है। तो साइन ए बराबर फार्मूला दोस्तों जानते हैं क्या होता है, साइन, यहाँ देखिए दोस्तों साइन ए बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। साइन ए बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। तो इसको हम लिखेंगे लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। तो लंब बटे कर्ण दोस्तों ये क्या है, ये ये कर्ण है, ये लंब होता है, इसको लंब बोलते हैं, इसको बोलते हैं आधार, क्या बोलते हैं, आधार बोलते हैं। तो लंब बटे कर्ण, तो लंब कितना है, बीसी, तो बीसी लिख दीजिए, बटे कर्ण कितना है, एसी। अब देखिए दोस्तों बीसी का मान कितना है, बीसी का मान सात है, और एसी, एसी का मान तो हमें तुरंत निकला है पच्चीस, तो पच्चीस इतना हो गया हमें साइन ए का मान। और दूसरा मान क्या चाहिए, कोस ए, दूसरा क्या है, कोस ए।
कोस ए। तो दोस्तों देखिए कोस ए का फॉर्मूला क्या होता है? तो कोस ए का फॉर्मूला देखिए आधार बटे क्या होता है? कर्ण। आधार बटे कर्ण। तो कोस ए क्या होता है? आधार बटे कर्ण होता है। कर्ण। दोस्तों इसमें देखिए आधार क्या है? आधार क्या है? बी ए या ए बी भी बोल सकते हैं इसको। ए बी बटे कर्ण क्या है? ए सी। तो देखिए दोस्तों ए बी का मान कितना है? चौबीस है तो चौबीस लिख देंगे, चौबीस लिख देंगे। उसके बाद ए सी का मान कितना निकला? पच्चीस निकला, तो इतना हो गया हमें दोस्तों निकल गया एक ठो निकला कितना? सात बट्टे पच्चीस और यानी कि साइन ए का मान निकला सात बट्टे पच्चीस और कोस ए का मान निकला चौबीस बट्टे पच्चीस। तो अब हमें दोस्तों किसका मान निकालना है? साइन सी और कोस सी। तो देखिए साइन सी और कोस सी को कैसे निकालते हैं। तो देखिए दोस्तों साइन सी और कोस सी का मान क्या होता है? तो साइन सी का मान निकालने क्या करना पड़ेगा? तो साइन सी, तो दोस्तों देखिए साइन सी का मान क्या होता है? तो साइन सी का फॉर्मूला सबसे पहले साइन सी, साइन बराबर क्या होता है? लंब बटे कर्ण होता है। तो लंब बटे कर्ण दीजिए, तो लंब बटे कर्ण क्या लिखे? लंब बटे कर्ण होता है, लंब बटे कर्ण होता है। दोस्तों अब की बार साइन सी को माना, इसको थीटा माना, तो इसके सामने वाला भुजा क्या होगा? लंब होगा। तो ये क्या हो जाएगा? चौबीस हो जाएगा। तो ये क्या है? लंब क्या हो गया? चौबीस हो गया। यानी कि ये इसको थीटा मानिए, सी को थीटा मानिए, यानी कि हम बता, हमने बताया कि भी साम, थीटा के सामने वाला भुजा क्या होता है? लंब होता है। ये जब ये लंब हो गया तो ये इसके लिए आधार हो जाएगा। तो यानी कि लंब कितना है? चौबीस, कर्ण कितना है? ये, ये भी निकला था पच्चीस निकला था, तो चौबीस बटे क्या हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा? कोस सी, कोस सी बराबर, तो कोस इसको भी सी माने तो ये लंब ही रहेगा, ये आधार रहेगा, ये कर्ण। तो कोस बराबर क्या फॉर्मूला होता है? आधार बटे कर्ण होता है। अभी इससे पहले भी मैंने लिख चुका, कोस बराबर क्या होता है? आधार बटे कर्ण होता है, आधार बटे कर्ण। दोस्तों इसके लिए आधार क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा, तो आधार क्या हो जाएगा? सात बटे कर्ण कितना रहेगा? पच्चीस रहेगा। दोस्तों देखिए कोस सी का मान और साइन सी का मान हमें प्राप्त हो गया। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दो नंबर क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो देखिए, दो क्वेश्चन नंबर दो क्या कर रहा है? आकृति आठ दशमलव एक तीन में tan P minus cot R का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ देखिए दोस्तों आकृति दिया हुआ ये क्या है? पी क्यू आर या आर पी क्यू आर एक ट्रायंगल है, यानी कि समकोण त्रिभुज है। इसका एक भुजा दिया है पी क्यू दिया हुआ बारह सेंटीमीटर और पी आर भी दिया है और हमें क्यू आर चाहिए। पहले क्यू आर तीनों, तीनों भुजा निकलेगा तभी हम कोस साइन या कुछ का किसी भी चीज का मान निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हमको क्या निकालना है? पाइथागोरस प्रमेय से क्यू आर निकालना है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन तो आप देख ही लिए, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ भी क्या है, पी क्यू आर एक क्या है? समकोण त्रिभुज। तो हम लिख लेते हैं सॉल्यूशन में क्या, सॉल्यूशन में माना, माना पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज है। क्या है? एक समकोण त्रिभुज है, एक समकोण त्रिभुज है। तो पाइथागोरस प्रमेय से हमको ये चाहिए, यानी कि ये भुजा है, तीनों भुजा चाहिए, तो हमें क्यू आर चाहिए। तो पाइथागोरस प्रमेय से हम जानते हैं, पाइथागोरस रस प्रमेय से, प्रमेय से तो क्या होता है, कर्ण स्क्वायर होता है, यानी कि कर्ण स्क्वायर क्या होता है, लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर। तो कर्ण स्क्वायर क्या है, पी आर, पी आर क्या है, कर्ण है, इसके स्क्वायर क्या हो जाएगा, लंब स्क्वायर। तो पी क्यू का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर क्यू आर का स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों पी आर हमें कितना है, तेरह दिया है, तो यहाँ तेरह का स्क्वायर कर दीजिए बराबर पी क्यू का मान कितना है, बारह है, उसका स्क्वायर कर दीजिए प्लस क्यू आर का मान तो कुछ नहीं है, क्यू आर के मान को क्यू आर ही रहने दीजिए, क्यू आर स्क्वायर। अब देखिए दोस्तों इसको हल करते हैं, तेरह का स्क्वायर क्या होता है, तेरह गुना तेरह एक सौ क्या होता है, उनहत्तर होता है, बराबर बारह गुना बारह कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, प्लस क्यू आर का स्क्वायर। दोस्तों ये प्लस है, इधर लाएँगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर है, ये बराबर की साइड है, तो इधर लाएँगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, एक सौ चौवालीस बराबर क्या हो जाएगा, क्यू आर का स्क्वायर। अब इसको घटाएँगे दोस्तों कितना होगा, नौ में से चार गया तो पाँच, छः में से चार गया तो दो, एक कट गया, यानी कि क्यू आर स्क्वायर बराबर क्या है, पच्चीस। इसीलिए क्यू आर एस बराबर यानी कि रूट ये स्क्वायर हट जाएगा तो क्या हो जाएगा, रूट चार जाएगा कितना, पच्चीस। इसीलिए क्यू आर बराबर पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है, पाँच होता है। हमें दोस्तों ये क्यू आर भी पाँच निकल गया, ये निकल गया। अब देखिए दोस्तों हमें किसका मान निकालना है, tan P minus cot R. तो अब की बार इसको थीटा मानेंगे, टेन इसके, तो इसके लिए क्या हो जाएगा, ये लंब हो जाएगा, ये आधार हो जाएगा और ये कर्ण, यानी कि थीटा के सामने वाला भुजा क्या होता है, लंब होता है। तो हमें क्या चाहिए, टेन पी चाहिए। तो हमें क्या चाहिए, टेन पी बराबर, तो ये क्या हो जाएगा, ये लंब, तो टेन, टेन का फॉर्मूला क्या होता है, लंब बटे आधार। टेन बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार होता है। दोस्तों इसको याद कर लीजिएगा, लंब बटे आधार। तो ये क्या है, लंब है, तो लंब कितना हो जाएगा, पाँच आधार, आधार किसका क्या है, बारह, तो पाँच बटे बारह हो गया। तो टेन पी का मान निकल गया। अब हमको क्या चाहिए, कोट आर का मान चाहिए। <clears throat> तो कोट आर बराबर, तो कोट आर, अब की बार थीटा इसको मानना है, तो इसके लिए लंब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, इसके सामने वाला भुजा होगा। तो पहले कोट का फॉर्मूला क्या होता है, आधार बटे लंब होता है, आधार बटे लंब, आधार बटे क्या होता है, लंब होता है। तो कोट इसके ये आर ना है, आर थीटा जब माने हैं तो ये सामने वाला हो जाएगा, क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा। तो लंब की बार क्या है, लंब आधार बटे, तो आधार तो यही रहेगा, तो पांच बटे क्या हो जाएगा, लंब का मान बारह हो जाएगा, यानी कि आधार बटे लंब, तो इसके लिए आधार ये हो जाएगा, इस, इसके लिए लंब ये हो जाएगा और आधार ये रहेगा। तो हमें सब दोनों का मान निकल गया। तो हमें चाहिए क्या, Tan P minus tan R. तो टेन पी का मान कितना है? पाँच बटे बारह है, माइनस टेन आर का मान कितना है? पाँच बटे बारह है। इसको घटाएंगे तो क्या होगा दोस्तों? जीरो आ जाएगा। तो हमें दो का भी क्वेश्चन सॉल्व हो गया।